वेलकम टू कोंटम मेकानिक्सवन, आज का हमारा टोपिक है effect of raising and lowering operator on eigenvalue of J square. So, हम start करेंगे सबसे पहले raising operator J plus effect of raising operator J plus on eigen value of J square J Square जी है वह हमारा total angromantum है और J Plus जैंग abund까요 , तो हम हमने अनिशलिक किया है पहले भी कि अगर हम साई को कुंसिडर कर लें कि वह जे स्केर के आइगन स्टेट है तो उसके जो आइगन वैल्यूज है वह एलफा होंगी सच टैट जे स्केर ऑपरेटिंग ऑन साई विल गिव यू एन आइगन वैल्यू अलफा एंड़ साई विल वी तो इस आइगन वैल्यू पर कोई फर्क पड़ता है या नहीं तो उसके लिए हम लेफ्ट हैंड़ साइट पर लेंगे जे स्केर वह यह आगया जे प्लस जो कि हमने अप्टेट करवाना है और साई आइज इस आगया तो जे स्केर साथ अपलाई करेंगे इसके उपर विच इस एक्वल टू जे स्केर और ये जे प्लस की वैल्यू लिख दी हमने आ जे प्लस की वैल्ई यह प्लस लेक्शे में पूड़ थी विच इगवल टू जे इक्वल टू जे एक्स प्लस एउता जे वाई और वो स्टेट ऐइस आगई अब जिस फिर मल्टिप्लाई हो हैं अब हमने यह दो भूसके की वैलियू के लिएडि Rights ओर जैसके र厘 के य इसके लिए लिए हमम कम् blessing रेशन की इस्तिमाल करेंगे जिसके और जैक्स कम् 2310 की इंकल होता है हमें बटा है तो commutation relation open तो ऐसे ही होता है ना ए बी माइनस बी ए तो यह फोर्स्ट सेकिन टो यह इस तरह से ओपन अब कर सकते हैं जो कर सकते हैं जो अगर सो बागे ठीज्ट अब यॉ सिन्हें वैल्यूट कर दियेगे वैल्यूट करने के बाद राइट साइड पर जैडिक हमारे पास दोना तुना डम्स में आड़ा तो उसको राइट साइड पर कॉमन ले लेंगे तो जो बाते हम रहे जाएगी वह रहे जाएगी जो कि मैं पता किस के को लोगती थी जेह प्लस के ले डा गई और जेश के जब अप्डेट करता है साई के ओपर तो महारे पास और किया आता है alpha psi यह हमने last slide में देखे हैं यहां देख सकते हैं j square जब psi पर उप्रेट होता है alpha psi तो j square psi के जगा पर हम alpha psi भी लिख सकते हैं तो यह हमने किया है j square psi के जगा पर हमने उसको लिख दिया alpha psi तो हमारे पास जो final equation आगी हो आगी j square j plus psi is equal to alpha j plus psi तो इस equation से में नदल आ रहा है कि जब हम j plus operate कराते हैं तो हमारे पास जो eigen value है वो alpha आती है जो के पहले भी alpha ही थी अगर आप व्याद हो जो initial equation हमने consider की थी that was कि j square psi पर उपर उप्रेट करेगा तो answer आता है alpha psi अब हमने j plus भी जब apply कर लिया है तो हमारे पास जो है answer आया alpha और इसका मतलब यह हुआ कि application जो है j plus की eigen state cipher वो कोई effect produce नहीं करती eigen value alpha पे तो j square पे अप्र अप्लाई करेंगे answer alpha आएगा और j plus भी साथ apply कर देंगे तब भी answer alpha ही आएगा which means it has no effect तो यह था j plus का case अब हम देखते हैं j minus का case तो j minus case में again same steps j square यह हमारी initial equation है अब हम यह j minus apply करेंगे तो यह j minus यह वो x minus iota jy होता है तो यहाँ इसको open कर लेंगे j square हो जाएगा फिर इन दोना values को हम calculate कर लेंगे commutation relation से जो case के equal होती है आप easily find कर सकते हैं previous formula यूज़ करते हो भी तो अब इन values को अब इन values को हम इसमें put करेंगे तो यह हमारे पास equation आजएगी again j square तो right head पर common है तो common ले लेंगे यह term j minus के को लोती है यह alpha psi के को लोती है तो महारे पास यह final equation आजएगी कि j square j minus जब cypher apply करते हैं तो answer हमारे पास आता है alpha again इसमें कोई change नहीं आया हमारी initial statement वही थी कि j square cypher operate करेंगे तो answer alpha होगा और जब j square के साथ j minus भी apply करेंगा तब यह answer alpha ही आएगा हमारी eigen value alpha ही आएगी this shows that कि j minus जब वह operate करवाते हैं आइगन state side पे तो उसका भी कोई effect नहीं होता आइगन value के तो यह इसकी schematic picture है कि यह फर्स कर लें यह ज़ह है यह j square है तो j square पर जब आपने j plus यह j minus apply किया है तो वह अपने state को change नहीं कर रहा वह raising यह lowering statement नहीं जा रहा वहीं मुझूद है जैसा कि हमने पिछली case में बढ़ा था जब हम ने discuss किया था कि जब हम j plus और j minus apply करते हैं j z component पे तो वह step by step increase यह decrease होता है उसके आइगन value में change आता है लेकिन यहां total incrementum j square की case में हम देख रहे हैं कि j square के उपर जब हम कुछ apply करते हैं j plus or j minus तो उसकी value में कोई भी फर्क नहीं आता तो सवाल ही है कि फर्क क्यों नहीं आता so of course is a question that why j plus and j minus do not change the eigen value of j square and the answer is very simple हमें पता है कि जो law of conservation है कि total angular momentum जाया है वो किसी भी system का वो constant रहता है जब तक कि कोई external torque उसके उपर रेक्ट ना करें so जो आइगन value है total angular momentum j square की वो same रहेगी however j z is a component of angular momentum कि j z जो हमने last lecture में बढ़ा था कि जिसकी value change हो जाती थी j plus या j minus अप्लाई करने के साथ तो वो गर रहे हैं कि j z जो है वो component angular momentum का इसलिए उसके जाइगन value है वो increase या decrease हो सकती है due to the application of lowering and raising operator while keeping the total angular momentum is constant तो j square j यह हमारा total angular momentum है यह j minus j plus से change नहीं होगा हतागे j x, j y या j z यह तीनों components हैं अगर इन में से किसी भी components के साथ आप j plus या j minus को अप्लाई करेंगे तो वो उसके eigen value में जरूर फर्ट पैदा करेंगा तो जैसे कि हमने देगा था लास लेक्षर में कि j z की eigen value हैं वो j plus और j minus से change होती है तो यह था जी हमारा आज का लेक्षर सवाल हो तो आप comment में पोछ सकते हैं Thank you very much झाल आप में जी होज़ची तो जी हैं झाल आप को झालबची एक्षर झाल आप को झालबची एक झालबची एक्षर